आज के युग में भी सभी लोग अपने मोबाइल फ़ोन का उपयोग अपनी अलग अलग ज़रूरतों को पूरी करने के लिए करते हैं। कुछ लोग मोबाइल फ़ोन का प्रयोग अपने दोस्तों, रिश्तेदारों से बातचीत करने के लिए भी करते हैं। वहीं कुछ लोग मोबाइल फ़ोन का उपयोग गेम खेलने के लिए या यूट्यूब पर वीडियो देखने के लिए करते हैं। ये घटना अमेरिका में रहने वाली 17 साल की कैथी नामक लड़की की है। कैथी को American horror stories, scary movies, ghost stories देखना बहुत पसंद था। कैथी हर रोज लगभग 3 घंटे horror स्टोरीज या ghost stories देखा करती थी। एक दिन की बात है, हर रोज की तरह उस दिन भी कैथी यूट्यूब पर अमेरिकन horror स्टोरीज देखकर सोने की तैयारी में थी। horror स्टोरी खत्म होने के बाद कैथी सो गई। कैथी को इसका कुछ भी अंदाजा नहीं था कि उसके साथ क्या होने वाला है। फिर अगले दिन सुबह हुई, लेकिन कैथी को कुछ पता नहीं था कि उसके साथ रात में क्या हुआ। सुबह होते ही कैथी के माता पिता नोटिस करते हैं कि कल कैथी सोने से पहले तक उसके शरीर पर कोई निशान नहीं थे, लेकिन सुबह कैथी के शरीर पर गहरे चोट और मारपीट जैसे निशान थे। कैथी के माता पिता उससे उन निशानों के बारे में पूछते हैं तो कैथी को उन निशानों के बारे में कुछ पता नहीं होता। उस दिन कैथी के माता पिता ने इस बात पर फिर कोई चर्चा नहीं की और ये घटना वहीं खत्म कर दी। जब कैथी दूसरे दिन सोने गई तब उसके शरीर पर छोटे छोटे ही निशान थे, लेकिन जब कैथी दूसरे दिन सोकर उठी तो वो निशान फिर आ जाते हैं, लेकिन कैथी को ये पता नहीं था कि वो निशान उसके शरीर पर कैसे आ जाते हैं। फिर ऐसे ही तीसरे, चौथे, पांचवें दिन निशान आते रहे। जैसे जैसे दिन गुजरते गए निशान और गहरे और गहरे होते गए। फिर कैथी के माता पिता को उसकी चिंता होने लगी, लेकिन 15 दिनों के बाद वो निशान अपने से ही गायब हो गए और कैथी नॉर्मल हो गई। इस घटना के एक महीने बीत जाने के बाद कैथी नॉर्मल थी। कैथी अपने स्कूल स्टाफ के साथ पिकनिक पर गई और वहां जैसे ही वो पिकनिक पर सोकर उठी तो उसके शरीर पर फिर वैसे ही चोट और मारपीट के निशान दोबारा आ गए थे। जब ये बात कैथी के स्कूल स्टाफ वालों को पता चली तो वो सभी हैरान रह गए और उन्हें कैथी की चिंता सताने लगी। इसके बाद स्कूल स्टाफ वालों ने उसके माता पिता को सूचित ना करते हुए सोशल सर्विसेज को सूचित किया। सोशल सर्विसेज वालों को स्कूल स्टाफ वालों ने कैथी के माता पिता द्वारा कैथी को टॉर्चर और अत्याचार करने की जानकारी दी। लेकिन उधर जब ये बात उसके माता पिता को पता चली तो वो बहुत परेशान हो जाते हैं और उसके माता पिता एक डॉक्टर को फोन करते हैं और कैथी के लिए एक अपॉइंटमेंट लेते हैं। लेकिन जैसे ही उनके माता पिता डॉक्टर के पास जा रहे होते हैं, तुरंत ही सोशल सर्विसेज वाले आ जाते हैं और उनसे सवाल जवाब करने लगते हैं और कैथी के माता पिता उनके सवालों का कोई जवाब नहीं दे पाते।
और उसके माता पिता को पुलिस लेकर चली जाती है। फिर कैथी पुलिस स्टेशन जाती है और अपना स्टेटमेंट देती है कि उनके माता पिता ऐसा कुछ नहीं करते हैं, वो लोग ना ही उन्हें परेशान करते हैं और ना ही उसे मारते हैं। उन्हें खुद नहीं पता कि ये निशान उसके शरीर पर कहां से आ जाते हैं और मुझे भी नहीं पता कि ये निशान कहां से आते हैं। कैथी के इस बयान के बाद उसके माता पिता को पुलिस छोड़ देती है। फिर वे घर आ जाते हैं। इन सभी घटनाओं से परेशान होकर उसके माता पिता को एक आइडिया आता है और वो बाजार जाते हैं और वहां से कैमरा खरीद कर लाते हैं। ये कैमरा कैथी के कमरे में लगा देते हैं। फिर जब कैथी अगले दिन सोकर उठती है तो उसके शरीर पर फिर वैसे ही निशान आ जाते हैं। तो फिर उसके माता पिता उस कैमरे की CCTV फुटेज चेक करते हैं और वो सब ये देखकर हैरान रह जाते हैं। उनकी आंखें फटी की फटी रह जाती है क्योंकि उस CCTV फुटेज में कैथी नींद में चलती थी और उसी के साथ वो अजीब हरकतें भी करती थी, जैसे कि वो खुद को घसीटती थी, खुद को बेड से नीचे उतारकर रेंगती थी। ये सब देखकर उसके माता पिता कैथी को स्लीप स्पेशलिस्ट के पास ले जाते हैं। स्लीप स्पेशलिस्ट कैथी की जांच करता है और साथ ही वहां पता चलता है कि कैथी यूट्यूब पर American horror stories, scary movies, ghost movies देखना बहुत पसंद था, लेकिन ऑल टाइम horror स्टोरीज ये सब इतना ज्यादा मात्रा में था कि उसका सीधा हार्मफुल इफेक्ट उसके सबकॉन्शियस माइंड पर पड़ा, जिससे वो ये सभी हरकतें करने लगी। डॉक्टरों का कहना था कि horror वीडियोस या horror स्टोरीज हमारे सबकॉन्शियस माइंड पर बहुत इफेक्ट पड़ता है। व्यक्ति जो भी देखता है वो वैसा ही बनता जाता है। इसीलिए हमें अच्छी चीज देखनी चाहिए और अच्छा बनना चाहिए।